कोरोना वायरस महामारी के खिलाफ जंग में देश को लॉकडाउन से काफी फायदा मिला है, लेकिन 3 मई के बाद कोरोना वायरस के खिलाफ देश की क्या रणनीति होगी, इस पर विस्तार से चर्चा करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अहम बैठक की। ये बैठक 3 घंटे तक चली।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ सोमवार को चौथी बार बैठक की। कोरोना के खिलाफ जंग में क्या-क्या रणनीति अपनाई जा सकती है, बैठक में इसे लेकर विचार विमर्श किया गया। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कोरोना के खिलाफ जंग को जारी रखने के साथ-साथ अर्थव्यवस्था को महत्व दिया जाना भी बेहद जरूरी है। उन्होंने तकनीक के अधिक से अधिक इस्तेमाल और समय के साथ-साथ सुरक्षात्मक उपायों को अपनाने पर जोर दिया। प्रधानमंत्री ने राज्यों से यह सुनिश्चित करने को कहा कि आरोग्य सेतु ऐप अधिक से अधिक लोग डाउनलोड करें ताकि कोरोना के खिलाफ जारी लड़ाई को और मजबूत बनाया जा सके। उन्होंने कहा कि हमें इस स्थिति का बहादुरी से सामना करते हुए रोजमर्रा के जीवन में व्यापक बदलाव लाना होगा।
आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए बातचीत भी की। उन्होंने राज्य के मुख्यमंत्री से कहा कि वह सजग रहें, सचेत रहें। रेड जोन और ऑरेंज जोन में पड़ने वाले सभी जिलों में सख्ती रखते हुए chain of transmission of virus इसको ब्रेक किया जाए। ग्रीन जोन में जिला एडमिनिस्ट्रेशन सर्वेलेंस पर फोकस रखते हुए अलर्ट रहे ताकि उस जिले में यह संकट प्रवेश न करे।
लॉकडाउन को लेकर प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में देश को इसका फायदा मिला है। प्रधानमंत्री ने बताया कि पिछले एक डेढ़ महीने में लॉकडाउन की वजह से देश में हजारों लोगों की जान बचाने में कामयाबी मिली है, जबकि भारत की जनसंख्या कई देशों की संयुक्त जनसंख्या के बराबर है। उन्होंने कहा कि मार्च की शुरुआत में भारत की स्थिति कई देशों के समान थी, हालांकि समय पर किए गए उपायों के चलते भारत कई लोगों की जान बचाने में सक्षम रहा है। प्रधानमंत्री ने कहा कि वायरस का खतरा अधिक है, इसलिए निरंतर सतर्कता सर्वोपरि है। उन्होंने कहा कि विशेषज्ञों के मुताबिक आने वाले महीनों में भी कोरोना वायरस का प्रभाव दिखाई देगा। प्रधानमंत्री ने 2 गज दूरी के मंत्र पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि मास्क और फेस कवर हमारे जीवन का हिस्सा रहेंगे।
में माननीय प्रधानमंत्री जी ने यह भी कहा कि इस समय में अन्य आरोग्य सुविधाएं जैसे कि डायलिसिस, अन्य बीमारियां, उनके ट्रीटमेंट आदि में भी कोई ढिलाई ना होने दें। परंपरागत मेडिकल व्यवस्था सुचारू रूप से चलती रहे। रेड जोन से ऑरेंज जोन, ऑरेंज जोन से ग्रीन जोन में जिले को ट्रांसफॉर्म करना ही हमारा मंत्र होना चाहिए।
प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्रियों को गर्मी और मानसून के चलते मौसमी बीमारियों से सचेत रहने और रणनीति तैयार करने को कहा। COVID-19 की स्थिति से निपटने को लेकर मुख्यमंत्रियों की तरफ से केंद्र सरकार के प्रयासों की सराहना भी की गई। मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रधानमंत्री की ये चौथी बैठक थी। इससे पहले 20 मार्च, 2 अप्रैल और 11 अप्रैल को भी प्रधानमंत्री ने राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ संवाद किया था। आपको बता दें कि कोरोना वायरस का संक्रमण फैलने से रोकने के लिए 24 मार्च से शुरू हुआ देशव्यापी लॉकडाउन 3 मई को खत्म हो रहा है। इस बीच केंद्र सरकार ने कारोबारियों को नुकसान से बचाने, लोगों की परेशानियों को कम करने और आर्थिक गतिविधियों को तेज करने के लिए कई तरह की भी छूट दी है। मुख्यमंत्रियों के साथ प्रधानमंत्री की बैठक में 3 मई के बाद लॉकडाउन को खोलने की चर्चा सबसे प्रमुख रही। उसमें कई राज्यों के मुख्यमंत्री चाहते थे कि लॉकडाउन अभी बरकरार रहे, जबकि कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों का मानना था कि कुछ शर्तों के साथ लॉकडाउन को खोला जा सकता है। लेकिन केंद्र सरकार का मानना है कि रेड जोन और ऑरेंज जोन लगातार खतरे की स्थिति में बने रहते हैं तो वहां लॉकडाउन नहीं खुल सकता, लेकिन ग्रीन जोन में लॉकडाउन के साथ-साथ सर्विलांस काफ़ी आवश्यक होगा। हालांकि अभी लॉकडाउन की अवधि में एक हफ्ते का वक्त बाकी है, जिस पे कोई निर्णय लिया जाएगा। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
प्रधान।